हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं मनु राठी और आप देख रहे हैं मनु राठी यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ बात करूंगी bihar shikshak bharti से रिलेटेड। देखिए, बोर्ड के द्वारा आपका 22 जून 2023 को ही एक सूचना जारी कर दी गई थी, वो ये कि आपका 24 अगस्त 2023, 25 अगस्त 2023, 26 अगस्त 2023 और 27 अगस्त 2023 को परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। मोस्ट प्रोबेबली जो 24 है उस दिन लैंग्वेज का कंपिटेंसी टेस्ट होगा जो क्वालिफाइंग नेचर का है। बाकी फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड लेवल 1 2 3 इस तरीके से रहेगा। बाकी एडमिट कार्ड जब जारी होंगे और साथ ही साथ जो भी सूचना आएगी वो हम आपको अपडेट कर देंगे। मतलब आप ये मान के चलिए कि आपका पेपर जो है वो 24 से लेकर 27 तारीख को है, ठीक है। पेपर पोस्टपोन नहीं होगा किसी भी हालत में, क्योंकि आप देखिए कि आपका बोर्ड के द्वारा एक 8 जुलाई 2023 को एक सूचना जारी की गई कि जितने भी आपके महाविद्यालय और विश्वविद्यालय हैं इसमें किसी भी तरह की परीक्षा का आयोजन ना कराया जाए 24 से 27 अगस्त 2023 तक, क्योंकि भाई इस दिन bpsc जो है इन दिनों प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती की परीक्षा करा रहा है, तो वो नहीं चाहता कि कोई और सेमेस्टर एग्जाम या छोटे मोटे एग्जाम जो है उस तारीखों में भी कराए जाए। सेंटर खाली जाते हैं और आराम से जाते हैं कि परीक्षा आराम से कंडक्ट कराई जाए। तो मतलब तैयारी ज़ोरों पर है, ठीक है। और क्या बात है, और बात ये है कि आपके शिक्षक भर्ती आवेदन की तिथि 19 जुलाई तक बढ़ गई है। नोटिस भी जा-, जारी है, हमने एक इसको लेकर एक शॉर्ट्स भी बना दिया था, आप देख सकते हैं, ठीक है। और 22 तक दुगना विलंब शुल्क के साथ आवेदन कर सकते हैं। मतलब कोई बिल्कुल ही एंड में एलिजिबल हो, सोच रहा है कि मैं सोच में था कि अब भरूंगा, तो भाई डबल पेमेंट के साथ आप भर पाएंगे। अब ये परीक्षा दो पाली में होगी। 6 लाख से कम आवेदन होने पर एक पाली में परीक्षा लेने का प्रावधान है। मगर देखिए कक्षा 1 से 5 में 6.59 लाख, मतलब अदर स्टेट जो है वो टूट कर पड़ा है इन भर्तियों में, क्योंकि देखिए यहाँ पर आप देखेंगे 9वीं से 10वीं, 11वीं से 12वीं, माध्यमिक उच्च माध्यमिक में तो स्टेट मांगा था बिहार वाला, तो वहां पर तो नहीं भर पाए। अब अदर स्टेट ने जो एंट्री मारी है वो मारी है प्राथमिक भर्ती पे। अब जब उनकी एंट्री जब से हुई है, जब से भाई आवेदन भी बढ़ गए, ठीक है, आवेदन बढ़ गए तो कैंडिडेट ज़्यादा हो गए हैं, कैंडिडेट ज़्यादा हो गए हैं तो भाई दो पाली में अब इन्हें कराना पड़ेगा ये पीआरटी वाला पेपर, तो यही बात कही है उन्होंने, ठीक है। और यही आपकी बात आपकी होगी। हाँ, कक्षा एक से पाँच तक की शिक्षक भर्ती में महिला कैंडिडेट्स के लिए 50 परसेंट सीट रिजर्व होगी, ये बात बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे बताई गई है। और वही एलिजिबिलिटी वगैरह को लेकर तो हमने आपको बात क्लियर कर ही दी है। बस मैं ये बताने वाली हूँ कि जो पीआरटी का भरा है ना जिसने, तो दो शिफ्ट में होगा, तो आपको सुबह भी पढ़ सकता है प्रथम पाली में या शाम वाली पाली में पढ़ सकता है पेपर। तो इस चीज़ को लेकर अपना अरेंजमेंट्स करके जाइएगा, बस इतनी सी बात है। और पढ़ते रहिए, बड़ी भर्ती है और कंपटीशन जो है इसमें अब तो खैर अदर स्टेट की एंट्री से बढ़ा ही है, मगर जो भी है नौकरी के लिए तो आपको एक सीट ही चाहिए। मन लगाकर पढ़िए और जुड़े रहिए मन्नू राठी यूट्यूब चैनल के साथ, ठीक है। ऐसी ही नई नई जानकारी हम आपको लाते रहेंगे, ठीक है, और अपडेट रखेंगे आपको, ठीक। Thank you.